आज मैं आपको उस Social Trap के बारे में बताऊंगा जो कि अमूमन हम उस ट्रैप के अंदर आ जाते हैं। वो ट्रैप क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। याद रखें कि कोई आपको मिसाल ले लें कि कोई चीज़ बता रहा है, ठीक है, कोई भी बंदा आपको कोई चीज़ बता रहा है बट वो वो बता रहा है, ठीक है। अब वो बात जिस तरह से बताई जा रही है उस तरह से पता नहीं है या नहीं है, ये बात तो आप, ये तो आपके ऊपर है ना, ये तो इंसान का अपना स्किल होता है। तो मैं आपको आज कोशिश करूँगा कि एक सोशल स्किल भी दे जाऊँ और साथ ही साथ एक Social Trap भी डिफ़ाइन कर जाऊँ। ये Social Trap क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। देखें, ट्रैप मुख्तलिफ़ चीज़ों के होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो फाइनेंशियल ट्रैप्स होते हैं, मतलब पैसों के हवाले से किसी को ट्रैप कर लेना और उससे पैसे ले लेते हैं लोग। अमूमन हम में से कई लोग ऐसा होता है ट्रैप में आ जाते हैं, किसी की कॉल आई और ये हो गया और वो हो गया। इसी तरह एक Social Trap होता है। Social Trap क्या होता है कि आपको किसी ने कोई बात नरेट कर दी, बताई, ठीक है। अब वो क्या है कि आपको जज करने में मसला हो रहा है कि यार ये बात इस तरह होगी भी कि नहीं होगी, ये चीज़ इस तरह से जज करनी पड़ती है। और मेरे बताने का मकसद हरगिज़ ये नहीं है कि आप हर बात पर जो है वो डाउट करें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ों पर सोच कर फ़ैसला लेना पड़ता है। अब मैं आपको इसकी मिसाल देता हूँ। अब मैं एक जगह पर जॉब कर रहा था और वहाँ पे बहुत बड़ा ऑफिस था, वो बेसिकली बिल्डिंग थी बहुत बड़ी। तो जिस फ्लोर पर जो डिपार्टमेंट था जिस पर मैं काम कर रहा था, वहाँ मेरा पहला दिन था ज्वाइनिंग का। तो जब मेरी ज्वाइनिंग हुई, ये बहुत मज़े का वाक़या, आप सुनेंगे आप हैरान रह जाएंगे, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी इस इस बात को सुन करके। तो मेरा पहला दिन था ऊपर जो है वो ज्वाइनिंग देने का। तो जब मुझे ज्वाइनिंग दी गई तो हर बंदे को उसकी सीट दिखाई जा रही थी। हम चार, तीन चार लोग हायर हुए थे और सबको सबका बताया जा रहा था कि आपका स्टेशन, वर्क स्टेशन ये है। वर्क स्टेशन किसको कहते हैं? जहाँ पे लैपटॉप और टेबल और कुर्सी जो आपकी होती है उसको कहा जाता है कि ये तुम्हारा वर्क स्टेशन है, जहाँ पे तुम काम करोगे। तो सबको सबका वर्क स्टेशन दिखाया जा रहा था और सबसे एंड में मेरी बारी आई और मुझे उन्होंने एक जगह पर बताया कि आप यहाँ बैठेंगे। और उस जगह पे जहाँ मैं बैठा, मैंने आसपास देखा तो आ, मतलब वहाँ कोई बैठा हुआ नहीं था उस रॉ के अंदर। बेसिकली वो यूरोपियन स्टाइल का ऑफिस था, तो उसमें रॉज बनी हुई थी और उन रॉज में ही लोग अपने अपने सिस्टम पे काम करते थे। तो जिस रॉ में मुझे बैठने को मिला या बिठाया गया, वहाँ पे कोई और था नहीं, बस सिवाय एक मेरे बराबर में ये खातून बैठती थी। तो she was a very nice person, she was a very nice person, she is still a nice person. तो मैं सिर्फ वहाँ बैठा होता और मेरे बराबर में वो थी और इस तरफ की सारी सीटें खाली थी। और हमारे सामने वाली जो रॉ थी जहाँ मेरे साथ हायर किए हुए लोगों को बिठाया गया, तो वो एक बड़ा अच्छा एक एनवायरनमेंट था। वहाँ पे बहुत सारे लोग इकट्ठे बैठे हुए थे क्योंकि वो रॉ भरी हुई थी सारी की सारी। तो मुझे ना मतलब थोड़ा सा ये हुआ, दिलचस्पी मेरी थी कि मैं वहाँ बैठूँ क्योंकि मैं अकेला महसूस कर रहा था पीछे। तो दिलचस्पी तो नहीं कहें, मतलब ये है कि जो जिन लोगों ने मेरे साथ मतलब मेरे साथ ज्वाइनिंग दी ऊपर, उनसे मेरी अच्छी बातचीत थी। अब वो वहाँ हैं बट मैं अकेला यहाँ पे हूँ। तो मुझे ये हो रहा था यार मैंने इनके साथ ट्रेनिंग ली है, अब मैं किससे बात करूँगा, मैं तो बात ही नहीं कर सकता किसी से। तो खैर मैं पहले दिन वहाँ बैठ गया। अच्छा, उसके बाद तकरीबन पाँच छः दिन गुजरे और मुझे वहाँ पे बीच में यानी कि दूसरी वाली रॉ में बैठने का मौका मिल गया। किसी दिन किसी का वर्क स्टेशन खाली पड़ा हुआ था, मैं वहाँ जाके बैठ गया, मैंने वहाँ ऑन कर लिया। ऐसा अलाउड था वहाँ पे कि अगर कोई एबसेंट है तो आप उसका वर्क स्टेशन जो है वो यूज़ कर सकते हैं।
तो मैं वहाँ बैठ गया, मैं काम वाम करने लगा। तो वहाँ पे मेरे बराबर में जो दो चार लोग बैठे हुए थे उनसे सलाम दुआ हुई, ज़ाहिर सी बात है, दूसरा तीसरा दिन था, पाँचवां दिन था। तो उन्होंने कहा यार इतना मज़ा आता है, तू जो है ना इधर ही आ जाया कर, इधर ही बैठा कर। मुझे भी अच्छा लगा, मस्ती कर रहे थे, मजाक कर रहे थे, बातचीत ये वो। तो मैंने कहा कि यार मैं ख़ुद बैठना चाह रहा हूँ, बट जिसकी ज़ाहिर सी बात है जिसका वर्क स्टेशन है वो कल आएगा तो मैं तो नहीं बैठ सकता ना, फिर वहाँ थोड़ा मसला भी था। तो उन्होंने कहा यार यहाँ बैठ जाया कर। फिर मैं इत्तेफाक से कल आया तो अपनी जगह पे बैठ गया दोबारा। अच्छा, वहाँ जहाँ मैं बैठता था मेरे बराबर में एक लड़की बैठती थी जो बात नहीं करती थी किसी से भी, किसी से बात नहीं करती थी वो, इवन कि मुझसे भी इतना कम बात करती थी कि मैं क्या बताऊँ आपको। तो कहीं ना कहीं ना मेरे को लगा यार शायद ये ना यहाँ आदी हो गई है, इस जगह पे, इस खाली गाँव में बैठने की आदी हो गई है, तो मैं क्या यार इसके पास बैठा रहूँगा, मतलब कोई बात भी नहीं कर सकता बंदा, क्योंकि काम जो है ना बगैर बात किए नहीं होता। आप ये याद रखिएगा, कोई भी काम अगर अकेला बिठा के आपको दे दिया जाए तो बड़ा मुश्किल हो जाता है, कोई ना कोई टीम वर्क होता है। और मेरा काम भी ऐसे था, हमें पूछ के करना पड़ता था एक दूसरे की मशवरे के साथ, क्योंकि हम ऐसे अकेले डिसीजन नहीं ले सकते, तो सबको एक दूसरे से पूछना पड़ता था। तो मुझे लगा यार ये मतलब बिल्कुल खामोश है और फ़ायदा भी नहीं है यहाँ बैठने का। तो मैंने क्या किया, एक दिन अगले दिन फिर मुझे मौका मिला तो मैं दूसरी राव में बैठ गया, और वहाँ पे बड़ा तेज़ काम था और सब पूछ पूछ के करते थे एक दूसरे के साथ, तो बड़ा अच्छा एक एटमॉस्फेयर था। तो फिर मुझे यही हुआ, किसी ने बोला यार तुम ना वहाँ नहीं बैठा करो, इधर ही आ जाया करो, यहाँ पे सही है। तो मुझे भी ऐसा लगा वाकई यार ये सही कह रहे हैं, यहाँ मज़ा बहुत आता था वहाँ पे, ज़ाहिर है जहाँ ज़्यादा रौनक होगी, हल्ला गुल्ला होगा, मज़ा तो वहीं आएगा। तो किसी ने कहा कि यार उस सड़ू के पास नहीं बैठा करो, जिसके पास तुम बैठते हो ना वहाँ पे उसी के जैसे हो जाओगे। ये बात मुझे बड़ी अजीब सी लगी। तो मैंने कहा मतलब मैं समझा नहीं। कहने लगे यार वो लड़की बैठती है ना, इससे हम लोग बात बात नहीं करते, हम लोग नहीं बात करते। मैंने कहा ये ये क्या बात है, मतलब यहाँ से मेरी खोपड़ी ना वो थोड़ी सी घूमी। मैंने कहा ये आप क्या कह रहे हो, समझ नहीं, मुझे समझ नहीं पा रहा मैं। कहने लगे यार उसका मूड जो है ना थोड़ा और तरीके का, हम लोग पूरा ऑफिस एक अलग बैठते हैं, ये इससे बात नहीं करते हम लोग, वो अलग ही बैठती है, अलग ही दुनिया है उसकी। तो मैंने वजह पूछी, मैंने कहा क्यों, क्या हुआ, खैरियत को मसला हुआ है? कहने लगे नहीं यार वो थोड़ी गुस्से की तेज़ है और बात बात भी नहीं करती, तो हमसे मतलब हमारी इतनी है भी नहीं उससे ना, ना वो हमसे बात करती है, किससे भी नहीं करती, हम सब आपस में बात करते हैं बट उससे नहीं करते, क्योंकि वो भी नहीं हमसे करती, और थोड़ी सी इंट्रोवर्ट है, अकेले खुश है, ठीक है। तो तुम्हें अगर ऐसे ही बनना है तो चले जाओ, और अगर टीम वर्क करना है, काम करना है तो यहाँ आ जाओ। अब यहाँ से ना मुझे थोड़ा सा अजीब सा लगा, तो मुझे फिर अच्छा नहीं लगा, मतलब मुझे किसी किसी की भी मैं बारे में ऐसे सुना अच्छा नहीं लगता मुझे। तो मैंने क्या किया, मैं वापस अपनी जगह पे वहीं पर ही जाके बैठ गया, उसी लड़की के साथ जिसके साथ मैं बैठ के काम करता था, वहाँ बैठ गया मैं। दस दिन बारह दिन गुजरे, तो फिर क्या हुआ, उस लड़की से मेरी अच्छी सलाम दुआ हो गई, बातचीत हो गई। तो मैंने उससे फिर क्या किया कि पूछना शुरू किया, वैसे ही कोई काम के हवाले से। मैंने कहा यार यहाँ थोड़ा सा अजीब, मतलब बिल्कुल सब खाम, मतलब यहाँ कोई है ही नहीं, इधर इस वर्क स्टेशन पे पूरी टेबल पे कोई होता ही नहीं, अकेले हम दोनों बैठे रहते हैं, हम लोग आगे बैठ जाते हैं। तो उसने कहा अगर आपको बैठना है तो आप बेशक आगे बैठ जाओ, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है।
तो फिर मैंने मतलब जब अच्छी, बहुत अच्छी बातचीत हो गई तो मेरा थोड़ा डर निकल गया। मैंने कहा मैं इससे पूछ सकता हूँ कि आखिर ऐसी क्या बात है कि ये खामोश और बिल्कुल। तो मैंने उससे बोला यार आप खामोश बैठती हो और आ, मैं एक दो बार वहाँ बैठा हूँ तो मुझे बड़ा मज़ा आता है वहाँ पे ना, आप खामोश रहती हो कोई बात भी नहीं, मतलब एक बंदा होता है काम के हवाले से ही बंदा बात कर लेता है, तो बहुत कम बात करती थी। उसने मुझे कहा कि इधर आओ। मैंने कहा क्या? उसने कहा इधर आओ। मैं थोड़ा सा करीब हुआ, उसने कहा कुर्सी आगे करो अपनी। उसने मेरी चेयर आगे की और मुझे कहा आप सुनो गौर से, इन सब में सबसे पुरानी मैं हूँ। अराउंड मतलब दो तीन लोग पुराने होंगे, उनमें एक मैं भी हूँ, जो यहाँ पे बहुत पुराने से काम कर रहे हैं ना, बहुत पहले से, उनमें से एक मैं हूँ। मैं उस वक्त से काम कर रही हूँ जब ये वाला डिपार्ट था भी नहीं, मैं बाद में आई हूँ इस डिपार्ट में, पहले मैं दूसरे डिपार्ट में थी। तो मेरा यहाँ बहुत टाइम गुजरा है, मुझे यहाँ पे बहुत सारे लोग जानते हैं। मैंने कहा अच्छा। तो कहने लगी कि देखो जिसका टाइम गुजरा होता है ना उसका एक तजुर्बा बहुत होता है। आपको आए हुए कितने दिन हुए हैं? मैंने कहा मुझे पंद्रह बीस दिन हुए हैं। कह रही अभी तो आप पैदा हुए हैं यहाँ पे, तो वो उस तरफ की जो आप बात कर रहे हैं ना, वहाँ पे रौनक, हंसी हंसा हंसी मजाक, हल्ला गुल्ला और रौनक मेला बहुत है वहाँ पे, हंसी ठट्ठा ये सब बहुत है वहाँ पे, बट वहाँ पे मसले बहुत ज़्यादा हैं। अभी आपको पता चल जाएगा दो चार दिनों में थोड़ी चीज़ें। तो मुझे मतलब उसकी बात ना थोड़ी सी गहरी लगी। उसने कहा कि ये काम करने की जगह है, मैं यहाँ काम करने आती हूँ, कोई क्या सोच रहा है, क्या समझ रहा है, क्या कह रहा है, इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है। मैं यहाँ काम करने आती हूँ, तो ये तो अपनी हर बंदे की मर्ज़ी होती है। तुम्हें अगर वहाँ ज़्यादा कंफर्टेबल है आप वहाँ बैठ जाओ, अगर आपको यहीं ठीक लगता है आप यहाँ बैठ जाओ। और मैं तो समझती हूँ कि ये काम करने की जगह है, यहाँ मतलब हम लोग काम करने आते हैं, दोस्तियाँ बनाने यहाँ नहीं आते। ये वो जगह नहीं है कि यहाँ ये कोई पार्क नहीं है आप यहाँ वॉक करेंगे और दोस्त बना लेंगे, ये इतना टाइम ही नहीं होता यहाँ पे, यहाँ पे इतना टाइम ही नहीं होता। मेरी मेरी काफ़ी टाइम गुजर गया यहाँ पे। अच्छा, मैंने कहा ठीक है। कहने लगी कि जब ज़्यादा लोग बैठते हैं ना आपस में तो फिर मसले भी होते हैं। जब मतलब कि ज़्यादा जब आप हंसी मजाक में इन्वॉल्व होते हैं तो मसले होते हैं बड़े। यार आप यकीन नहीं करेंगे, ठीक पंद्रह दिन बाद वहाँ पे दो लोगों की आपस में लड़ाई हो गई, आगे ही वाली जगह पे दो लोगों की हुई। तो मैंने कहा यार ये बिल्कुल सही कह रही थी बेचारी कि अभी तक ये दो हंस के बातचीत कर रहे थे, मतलब कि बड़ा आपस में हल्ला गुल्ला, और वही दो लड़के मुझे कह रहे थे यार यहाँ बैठा करो बड़ा मज़ा आता है, तफरी आती है। ज़ाहिर सी बात है मस्तियाँ मजाक भी करते हैं, एक दूसरे पे जोक पास कर रहे होंगे, तो मुझे लग तो बड़ा मज़ा तो बड़ा आ रहा था उनको देख के, हंस रहे हैं, मजाक हो रहा है, काम भी थोड़ा सा ना स्ट्रेस उतर जाता है हंसी मजाक के साथ। बाद में मैंने कहा यार जब मैंने उनको लड़ते हुए देखा दोनों को और ऐसा, फिर मैंने उसको अपनी दोस्त को बोला, मैंने कहा यार मान गया भाई, वाकई तजुर्बा तजुर्बा ही होता है, ज़ाहिर सी बात है। उसने कहा ये तो कुछ भी नहीं है, अभी बैठे हो अभी देख लेना, आप आपका भी टाइम गुजरेगा, आप भी देख लोगे।
अगले चार पाँच दिन बाद ना कुछ वहाँ पे दो लड़कियाँ बैठी थी, उनकी आपस में लड़ाई हो गई। और वो ऐसी हो गई कि मतलब शर्मिंदगी हो रही थी देख के। तो ये मतलब देखा तो फिर वहाँ पे फिर देखा कि जी अजीब व गरीब जो एबसेंट हो रहा है वो एक दूसरे में बातें मातें ये वो ये फलाना ढिमाका, फिर लड़ रहे हैं, एक दूसरे की शिकायतें कर रहे हैं, झूठी शिकायतें। पच्चीस हज़ार रुपये की जॉब, मतलब पच्चीस हज़ार रुपये का कैलिबर जॉब का, और बातें इतनी, वो उसकी कंप्लेन करके आ गया, वो उसकी कंप्लेन करके आ गया, वो उधर कंप्लेन करके आ गया। एक दिन हंस रहे हैं, फिर अगले दिन दोनों साथ हंस रहे हैं, कोई चार पांच लोग हंस रहे हैं, फिर चार पांच दिन बाद चार पांच लोग लड़ रहे हैं आपस में। तो वहाँ यही हो रहा था और एक दूसरे की रिस्पेक्ट ही ख़त्म हो गई वहाँ पे। तो मैं ये समझ गया, देखें अब मुझे आप बताएं कि लोग, आप मिसाल दें कि जब मैं आया था तो मुझे ऐसा फील हो रहा था कि शायद ये पागल है, मेरे बराबर में जो बैठी है ये पागल है, मुझे ऐसा लगा। बट वो बेचारी बहुत मजबूत थी, मेंटली स्ट्रांग थी, उसको पता था चीज़ों का। तो इसीलिए कहते हैं कभी भी किसी को देख के अंदाज़ा ना लगाएं, और मेजॉरिटी जो है हमेशा अथॉरिटी नहीं होती। आपने एक मुहावरा सुना होगा, मेजॉरिटी इज़ अथॉरिटी। तो अगर आप दस पागलों के बीच में बैठ जाएं और एक अक्लमंद आदमी बैठा हुआ हो और वो दस पागल कह रहे हों कि जी ये पागल है, तो फिर इस तरह ये नहीं होता कि मेजॉरिटी इज़ अथॉरिटी। वहाँ पे दिमाग से सोचना पड़ता है। अच्छा, वो जो मेरे साथ बैठती थी खातून, माशाल्लाह से वो इतने स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड की थी, मतलब उसकी तरबियत ऐसी हुई हुई थी, यार मैं क्या बताऊँ आपको, लाजवाब किस्म की जो है ना लड़की वो, अभी तक मेरी उससे बातचीत है। She is a very well skilled person, बहुत वेल स्किल्ड है, बहुत तहजीब याफ्ता, बहुत ही दिमागी तौर पे बहुत तेज़ और बड़ा मतलब कि ठहराव उसके अंदर बहुत ठहराव। मैंने बहुत कुछ सीखा उससे, आप यकीन नहीं करेंगे। मुझे ऐसा लग रहा था कि यार ये इस रॉ में एक ही है, इससे मैं क्या सीखूंगा, वहाँ बीस तीस लोग बैठे हैं, वहाँ मल्टी टैलेंटेड हैं, सब साथ टीम वर्क हो रहा है, मैं वहाँ सीखूंगा। बट देखें कि एक <laughs> उस एक ने मुझे इतना कुछ सिखा दिया। तो ये एक्सपीरियंसेस होते हैं। इस बात को बताने का हरगिज़ ये मकसद नहीं होता कि आगे वाला बुरा है या आपके दो चार पीछे वाला बुरा है या बीच वाला बुरा है या साइड वाला बुरा है। इस बात को बताने का मकसद ये नहीं है। मकसद क्या था, मैंने आपको बताया कि जो बात आपको बताई जा रही होती है वो ज़रूरी नहीं है कि वैसे ही हो। और कभी कभार ऐसा भी होता है कि जैसा हम सोच रहे हैं वो चीज़ वैसे ही हो, ये भी ज़रूरी नहीं है। बाज़ औक़ात हमें ख़ुद भी मतलब एक हो जाता है, डाउट हो जाता है, हम खुद से सोच लेते हैं अबे यार ये ऐसे होगा या वो वैसे होगा, फलाना होगा। अब आप देखें कि मैंने इतना कुछ सीखा <laughs> उस बंदी से जिसको सब इंट्रोवर्ट कह रहे हैं, but she was she is a very skillful person. So इस बात को बताने का मकसद ये है कि कभी भी आ, किसी को भी जज ना करें, कभी भी किसी को जज ना करें। इसकी मिसाल ऐसे है कि मैं एक जगह इंटरव्यू देने गया था, बहुत पुरानी बात है, तो वहाँ पे एक लड़का ना वो ड्रिल मशीन लेकर आ गया, ड्रिल मशीन लेकर आया, उसने वर्दी भी ऐसी पहनी थी जैसे किसी वर्कशॉप में काम करता है। तो मैंने उससे बस सलाम किया और मैंने कहा यार ये क्या कर रहा है, ये सब लोग टाई वाई लगा के आए हुए हैं, ये ड्रिल साथ ले आया, कहीं पे काम कर रहा होगा, वहीं से जाते हुए ना इंटरव्यू देने आ गया ड्रिल लेके। अब ड्रिल नीचे रखी टेबल पे, सब लोग देख रहे हैं यार what the hell is he doing, कि ये कोई वर्कर लग रहा है, ये क्या कर रहा है ये। अच्छा इंटरव्यू हुआ, मैं इस इंटरव्यू में रिजेक्ट हो गया, सब रिजेक्ट हो गए वहाँ जाते बैठे, वो ड्रिल वाला पास हो गया।
उस लड़के को उन्होंने रख लिया भाई, वो ड्रिल जो लेके आया था। तो ये मकसद ये किसी को जज ना करें, किसी भी बुक को उसका कवर देख के जज नहीं करें। बड़ी अच्छी मिसाल है अंग्रेज़ी की, डोंट जज अ बुक, मतलब किसी बुक को उसके कवर के ज़रिए जो है ना सोच के जज ना करें। सो ये मेरा मैसेज था, बाकी इसमें और कोई बात नहीं है। कौन, हर दुनिया में इंसान, बहुत सारे लोगों में बहुत सारी अच्छाइयाँ भी होती हैं, बुराइयाँ भी होती हैं। अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।